अगर आप अकेले रहने के लिए बने होते तो आप इस समाज में ना होते 94.3 मा एफिम से मैं हूँ विनी आपके साथ और चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं एक जंगल की कहानी सुनाती हूँ जहां एक मोर रहा करता था एक मोर्नी थी जो से बहुत पसंद थी एक दिन हिम्मत करके मोर्नी के पास शादी का प्रपोजर लेकर पहुँच गया मोर्न जाकर मोर्नी से कहा कि कैसा रहे अगर तुम और हम विवाह कर ले मोर्नी ने कहा लेकर उससे पहले तुम्हें मेरे कुछ सवाल होके जवाब देने हो मुझे नहीं लगता कि मेरे जीवन में दोस्तों के लिए कोई जगा है मैं तो अपना पूरा समय खुद को और अपने परिवार को देना चाहता हूँ मोडनी ने तुरंट शादी से इंकार कर दिया मोड सोचते सोचते वापस लोट रहा था कि क्या दोस्त होना इतना जरूरी होता है क्योंकि उसकी बड़ी प्रबल इच्छा थे मोडनी से शादी करने की तो उसने तुरंट डिसाइड किया कि वो अपने लिए दोस्त बनाएगा उसने एक शेर के साथ दोस्ती करी एक कच्छुए के साथ दोस्ती करी और एक टिटहरी टिटहरी वो जो शेर को उसके शिकार के बारे में बताती है शेर को बुलाती है इन तीनों से उसने दोस्ती कर ली और उसके बाद फिर से मोर्नी के पास शादी का प्रपोसल लेकर नौचा अब जब उसने मोर्नी को बताया कि अब मेरे तीन दोस्त हैं तो मोरनी तुरंत शादी कर निकले तयार होगे दोनोंने शादी की खुशी-खुशी अपना जीवन जी रहे थे एक पेड की उपर घोसला बना कर रहने लगे और दोनोंने अंडे भी दिये इतने में एक दिन जंगल में शिकारी आए शिकारी अपने लिए शिकार ढूंड रहते जब उन्हें शिकार नहीं मिला थक हार कर उसी पेड की छाओ में वो शिकारी बैठ गये और उनके मन में विचार आने लगा वो आपस में बाते करने लगे कि अब शिकार तो मिला नहीं है लेकिन इस पेड पर बहुत सारे चीडिया, मोर वगरा वगरा हैं तो क्यों ना उनके अंडे और बच्चों से ही अपना पेड भरा जाए ये बातें सुनकर मोर और मोरमी बहुत घबरा गए फिर क्या था, मोर तुरंत वहां से भागा अपने दोस्तों की मदद लेने के लिए उसने टिटहरी को बताया, टिटहरी ने चिलानों शुरू कर दिया, शेर को पता चल गया आसपास कोई शिकार है इतने में कच्वा उनको लुभाने के लिए सामने आया, उन्होंने सोचा चलो कच्वे को पकड़ लेते कच्वे के पीछे गए और कच्वा अंदर पानी में चला गया, जिसकी वज़ा से वो शिकारी भी पानी में जाकर दल-दल में भज गया और कुझी देर में वहाँ पर शिर आ गया और शिर ने उन शिकारियों का ही शिकार कर लिया और मोर मोरनी अपने बच्चों को और अंडों को बचा पाए उस दिन मोरने मोरनी से कहा कि आज मुझे समझ में आया कि तुमने शादी के पहले ये सवाल क्यों किया था जीवन में दोस्तों का होना, सही दोस्तों का होना, कितना जरूरी होता है Actually हमें एक समाज में रहते हैं, सब कुछ हम अकेले, खुद बाखुद नहीं कर सकते हमें दूसरों की जरूरत होती है, उनके साथ की आवश्यक्ता होती है इसलिए समाजिक होने के नाते, मितरता जीवन में बहुत important होती है आपके आसपास जो लोग है, कब कहां कैसे, आपका साथ दे जाएं, आपको संकर से निकाल के ले जाएं तो हर किसी से अच्छा व्यवहार रखिए, खुद को मिलनसार बनाईए, अपने दोस्तों का दाइरा और संक्या बढ़ाईए अगर आपको भी ऐसा लगता है ना, कि आपके जीवन में दोस्तों की जगा नहीं है, तो एक बार दूद के गिलास के बारे में सोचिए जब वो पूरा भरा हुआ होता है, तो उसमें और दूद नहीं डाला जा सकता, लेकिन शक्कर डाली जा सकती है, शक्कर जो उसमें घुल कर उस दूद के स्वात को और बढ़ा देती है, बस ऐसे ही होते हैं अच्छे दोस्त, जो आपके जीवन में घुल जाएंगे और उसक की मिठास को बढ़ाएंगे, तो अपने जीवन में दोस्तों का स्वागत कीजिये.